So hey gamers good morning finally आज हमारे गेम में Diwali squad cup का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। आज है 19 अक्टूबर और आज से लेके पूरे 24 अक्टूबर तक ये रजिस्ट्रेशन चलने वाला है। तो आप लोगों को सिंपल सा गो के ऊपर क्लिक करना है then आप लोगों के सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है Diwali squad cup का एक टूर्नामेंट जहाँ पर आपको पूरे चालीस मैचेस खिलवाए जाएंगे। अभी तक मैंने एक भी मैच नहीं खेला। अगर आप लोग एक एक मैच करके खेलते जाओगे ना तो यहाँ पर जो चालीस का काउंट है ना वो धीरे धीरे घटता जाएगा, ठीक है। पर मैं आप लोग को बता दूं, अभी से ये मैचेस आप लोग नहीं खेल पाओगे। सबसे पहले तो आप लोग को इसके अंदर रजिस्ट्रेशन करना होगा, मतलब भाग लेना होगा इस टूर्नामेंट के अंदर, उसके बाद ही तो आप लोग गेम खेल पाओगे ना। कैसे आप लोग को रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे आप लोग को एक अच्छा सा स्क्वाड बनाना है और कैसे आप लोग को सारे रिवॉर्ड्स मिलेंगे, वो मैं आप लोग को इस वीडियो में डिटेल्स के साथ बताऊंगा। क्योंकि यार यहाँ पर रिवॉर्ड्स के तौर पे ना पचास हजार डायमंड्स दिया जा रहा है, तो इतने डायमंड्स मायने रखते हैं यार। मुझे लगता है इन डायमंड्स के लिए तो भाई बंदे तो जान देने के लिए तैयार हो जाएंगे, पर आपको जान नहीं देना, यहाँ पर आप लोग को ज्यादा से ज्यादा पॉइंट देना है। देखो आप लोग को मैं एक सिंपल सा फंडा बता देता हूँ इस Diwali squad cup का। अगर आप लोग इस Diwali squad cup में ज्यादा से ज्यादा पॉइंट दे देते हो ना तो आपका विनर होना पक्का। तो ज्यादा से ज्यादा पॉइंट्स आप लोग कैसे मिलेगा उसके बारे में बताऊंगा। तो ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो ध्यान से वीडियो को देखना। और हाँ, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक तो बनता ही है, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट करना। ओके तो गाइस देखो, इस Diwali squad cup में गेम्स खेलने से पहले, पॉइंट्स वगैरह गेन करने से पहले सबसे पहले आप लोग को रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होगा, इसके अंदर भाग लेना होगा। भाग कैसे लेना है, आप लोग को यहाँ पर स्क्वाड का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। जैसे आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर आप लोग को दो ऑप्शन देखने को मिलता है, एक है क्रिएट, एक है ज्वाइन। अगर आपको किसी प्लेयर ने इन्विटेशन भेजा और वो बोलता है कि भाई मेरे टीम में ज्वाइन हो जा, तो आपको सिंपल सा ज्वाइन के ऊपर क्लिक करने के बाद उसके टीम में ज्वाइन हो जाना है। ये काफी सिंपल है। और अगर आप लोग उसके टीम में ज्वाइन हो जाते हो और माना कि उसके टीम में अच्छे अच्छे प्लेयर्स नहीं है, तो चाहो तो उनके टीम से आप लोग लीव भी कर सकते हो, निकल भी सकते हो। ऐसा जबरदस्ती नहीं है कि भाई आप लोग को उसके टीम में रहना ही रहना है, आप लोग उसके टीम में से बाहर नहीं आ सकते, ऐसा कुछ नहीं है। आप लोग उसके टीम से लीव भी कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं क्रिएट के बारे में। तो देखो मैं आप लोगों को यही बोलूंगा कि आप लोग ना अपना खुद का एक टीम क्रिएट करो, क्योंकि अपना तो अपना होता है ना। अगर आप लोग अपने प्लेयर्स को बोलो कि भाई यहाँ पर आ, यहाँ पर बंदे डाउन है, तो वो फटाफट से आ जाएगा। लेकिन अगर आप लोग अपने से ज्यादा, लाइक अगर आप लोग साठ लेवल के प्लेयर हो और अपने से ज्यादा अस्सी लेवल पचासी लेवल के प्लेयर को ऐड कर दोगे अपने टीम में, वो एक अलग चौड़ में रहेगा कि भाई तू बुलाएगा तो मैं नहीं आऊंगा, तो भाई ऐसा कुछ सीन होता है। लेकिन अगर आप लोगों का अपना स्क्वाड होगा, लाइक पचास लेवल साठ लेवल के भी प्लेयर्स है ना आप, आपके स्क्वाड में, तो चलेगा यार। ऐसा आप लोग मत सोचना कि भाई पचास लेवल का है तो अच्छा नहीं, नहीं खेलेगा, ऐसा जरूरी नहीं है। अगर आप लोग अपना स्क्वाड बनाकर खेलोगे, साथ साथ रह के खेलोगे तो अच्छा खेलोगे। और अच्छा खेलने के लिए लेवल की जरूरत नहीं होती है, जरूरत होती है प्रैक्टिस की। तो आप लोग अभी से ही प्रैक्टिस स्टार्ट कर दो, क्योंकि अभी जो है वो टूर्नामेंट स्टार्ट नहीं हुआ है, अभी सिर्फ रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुआ है, ठीक है। यहाँ पर क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आप लोग को अपना एक टीम नेम डालना है और टीम नेम ऐसा डालना है जो कि सभी को अच्छा लगे। ऐसा नहीं कि भाई खुद का ही नाम डाल देना तो सबको बुरा लगेगा कि भाई मेरा नाम नहीं है तेरा नाम है तो मैं नहीं खेलूंगा, ये वो फलाना ढिमकाना, ठीक है। तो टीम नाम आप लोग को ऐसा डालना है जो भाई सभी प्लेयर्स को अच्छा लगे, ठीक है। तो भाई यहाँ पर हम लोग टीम जॉरफ कर देते हैं। उसके बाद आप लोगों से कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन मांगा जा रहा है। अगर आप लोग चाहो तो WhatsApp लिंक भी डाल सकते हो, फेसबुक लिंक भी डाल सकते हो, या फिर गाइज आप लोग डिस्कॉर्ड का भी लिंक ऐड कर सकते हो ताकि Free fire वाले आपसे कॉन्टैक्ट कर पाए, या फिर अगर आप लोग चाहो तो अपना फोन नंबर डाल देना, ईजी है। और उसके बाद आप लोग को अवतार एंड बैनर डाल देना है और उसके बाद सिंपल से आप लोग कंफर्म करना है। जैसे आप लोग कंफर्म करोगे आपका जो टीम है वो क्रिएट हो चुका है। और यहाँ पर आप लोग को एक आईडी भी देखने को मिलेगा। अगर आपको किसी भी प्लेयर को ऐड करना होगा ना अपने टीम में तो उसको ना आईडी भी दे सकते हो, ठीक है। आईडी अगर वो ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके वहां पर सर्च करने का ऊपर में ऑप्शन था, जैसे वो सर्च करेगा ना तो आपके टीम में डायरेक्टली आ जाएगा। इसके लिए यहाँ पर टीम आईडी दिया जाता है, तो वो आईडी यहाँ पर शो किया जा रहा है। और गाइज ऊपर में आप लोग देख सकते हो team members one by six लिखा हुआ है, मतलब गाइज अभी मैं इसके अंदर ऐड हूँ तो मैं पहला मेंबर हूँ। और गाइज मैं ऐसे करके पांच और प्लेयर्स को इसके अंदर ऐड कर सकता हूँ। अब कुछ लोगों का डाउट होगा कि भाई इसके अंदर तो चार प्लेयर ही खेल सकते हो क्योंकि यार ये स्क्वाड का मैच है। हाँ ये सच है, इसके अंदर आप लोग चार ही प्लेयर्स खेल सकते हो, लेकिन इसके अंदर आप लोग छह प्लेयर्स को ऐड कर सकते हो। लाइक अभी मैं एक प्लेयर ऐड हो गया, पांच और प्लेयर्स को इसके अंदर मैं ऐड कर सकता हूँ। मैंने आप लोग को स्टार्टिंग में ही बताया था इसके अंदर दो प्लेयर्स या फिर एक प्लेयर आप लोग को स्टेपनी के तौर पर रखना पड़ता है। लाइक ऐसा होता है ना किसी किसी प्लेयर का कोई दिक्कत हो गया, उसके मम्मी पापा नहीं बोल रहे गेम खेलने के लिए, या फिर उसका फोन खराब हो गया, कोई भी प्रॉब्लम हो जाता है। इसी वजह से Free fire वाले खुद ही बोलते हैं कि आप लोग स्टेपनी के तौर पे एक या फिर दो प्लेयर को रख सकते हो, ठीक है। जैसे कि अगर आपका कोई प्लेयर ऑफलाइन है, नहीं खेल पा रहा है, तो भाई आप लोग दूसरे प्लेयर को बुला लो, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर बोला जाता है कि आप लोग छह प्लेयर को ऐड कर लो, लेकिन छह प्लेयर्स में से किसी चार प्लेयर को ही आप लोग खिला सकते हो। अब अगर आपको अपने टीम में प्लेयर्स को, मेंबर्स को ऐड करना है तो सिंपल से आप लोग को प्लस वाले बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग को इन्वाइट करने का ऑप्शन आ जाएगा। जो भी आपको प्लेयर को इन्वाइट करना है सिंपल से आप लोग इन्वाइट कर लेना। वैसे तो आपके लिस्ट में भी बहुत अच्छे अच्छे प्लेयर्स होंगे, लेकिन भाई आप लोग उनको ही इन्वाइट करना जिनको आप लोग अच्छे से जानते हो, जो आपकी बात माने। ऐसा नहीं कि भाई वो बंदा पचासी लेवल का है, अस्सी लेवल का है तो उसको इन्वाइट कर दे, जैसे कि इक्यासी लेवल का बंदा है पर इसको मैं अच्छे से जानता नहीं हूँ, तो ऐसे प्लेयर को इन्वाइट करने का कोई फायदा नहीं है। अगर आपका प्लेयर पचास लेवल का भी है, साठ लेवल का है, तब भी आप लोग उसको इन्वाइट करना, क्योंकि वो आपका बात मानेगा। अगर आपको आप कहीं पे डाउन हो तो वो आपको रिवाइव करने आएगा या फिर आपका हेल्प करेगा, तो वैसे प्लेयर को आप लोग इन्वाइट करना है, ठीक है। तो भाई यहाँ पर तो मैं अभी कुछ दिख नहीं रहा, मतलब कि मेरे टीम मेंबर्स यहाँ पर दिख नहीं रहे, पता नहीं किधर चले गए। भाई मैं इतने सारे फ्रेंड्स है ना मेरे में। अच्छा यहाँ पर देखो सैम भाई है और उसके बाद गाइज कुछ और प्लेयर्स हैं, मैं उनको इन्वाइट कर दूंगा। असगर है भाई, ये मेरे अच्छे अच्छे दोस्त हैं। रेहान है, ये मेरा अच्छा दोस्त है। तो जो भी आपको अच्छा लगता है, जिनके साथ आप लोग डेली गेम्स खेलते हो, उनको आप लोग को इन्वाइट करना है, ठीक है। तो आपको भी अच्छे अच्छे प्लेयर्स को यहाँ पर ऐड कर लेना है जिनके साथ आप लोग डेली गेम्स खेलते हो। डेली जिनके साथ गेम्स खेलोगे ना उसके साथ कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा बन जाता है, तो उनको यहाँ पर आप लोग ऐड कर लेना है, ठीक है। और हाँ, जैसे कि मैंने आप लोग को बोला, अगर आप लोग किसी के ग्रुप में ऐड भी हो जाते हो ना, किसी के टीम में, उसको यहाँ से आप लोग लीव भी कर सकते हो। लीव करने का एक ऑप्शन है, जैसे आप लोग कंफर्म करोगे आप लोग इसके ग्रुप से लीव हो जाओगे, ठीक है। और अगर रिक्रूट के ऊपर क्लिक करोगे तो आप लोग अपने टीम का जो इन्विटेशन है ना वो वर्ल्ड और गिल्ड में दोनों में भेज सकते हो, ठीक है। अगर आप में ज्यादा प्लेयर नहीं है, आपको प्लेयर को ऐड करना है तो वर्ल्ड और गिल्ड दोनों में सेंड कर सकते हो, पर आपको ये करना नहीं है, बिल्कुल ही गंदा चीज है। वर्ल्ड में से बहुत सारे मतलब कैसे कैसे झुलंगा लोग आ जाते हैं, वो आपकी बात मानेंगे नहीं और आप हार जाओगे, ठीक है। तो वैसे खेलने से क्या ही फायदा होगा, आपको ऐसे प्लेयर्स को ऐड करना है जो आपकी बात माने, ठीक है। अब बात करते हैं कि भाई यहाँ पर रूल्स क्या होने वाले हैं और कैसे आप लोग को ज्यादा से ज्यादा पॉइंट गेन करना है, कैसे आप लोग को रिवॉर्ड्स मिलेंगे। चलो मैं आप लोग को डिटेल्स में बता देता हूँ। मैंने आप लोग को रजिस्ट्रेशन के बारे में बता दिया, इस तरीके से आप लोग को रजिस्ट्रेशन कर लेना है। यही रजिस्ट्रेशन हुआ और कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन में बस यही है कि आप लोग को अपना एक टीम क्रिएट कर लेना है, या तो फिर आपको किसी भी टीम में ज्वाइन हो जाना है। उसमें छह प्लेयर्स होने चाहिए, मिनिमम चार प्लेयर्स होने चाहिए इस स्क्वाड कप को खेलने के लिए। तो आपको चार प्लेयर कम से कम तो ऐड करना होगा, या फिर अगर आप लोग चाहो तो छह प्लेयर को ऐड कर सकते हो, ठीक है। ये हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया। अब इस दिवाली स्क्वाड कप को खेलना कैसे वो मैं आप लोग को बता देता हूँ। यहाँ पर आप लोग को ज्यादा से ज्यादा पॉइंट्स कैसे गेन करना है उसके लिए भाई आप लोग को यहाँ पर मोर इन्फॉर्मेशन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर देखो सब कुछ बताया गया है। वैसे मैं आप लोग को बता दूं दिवाली स्क्वाड कप का जो टूर्नामेंट है वो फाइनली 25 अक्टूबर से स्टार्ट होने वाला है और आज है 19 अक्टूबर, तो आज 19 अक्टूबर से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है जो कि 24 अक्टूबर तक चलने वाला है। मतलब आप लोग को पूरे पांच दिनों का टाइम दिया जा रहा है इस रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट करने के लिए। और Free fire वाले इतना टाइम सिर्फ इसीलिए दे रहे हैं ताकि आप लोग अच्छे से अपना एक टीम बना लो। यहाँ पर आप लोग जो भी टीम बनाओगे ना उसी के साथ आप लोग को पांच दिनों तक अच्छे से गेम खेल के प्रैक्टिस कर लेना है। इसी वजह से Free fire वाले आपको पांच दिन का टाइम दे रहे हैं ताकि आप लोग एक अच्छा सा टीम क्रिएट करो, उसके साथ स्क्वाड बना लो, उसके साथ कुछ दिन गेम्स खेलो और आपका अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगा। उसके बाद 25 अक्टूबर से फाइनली इसका फाइनल मैच स्टार्ट होने वाला है। और मैं आपको बता दूं ये सुबह के 10 बजे स्टार्ट हो जाएगा और रात के 11 बजे तक चलने वाला है, ठीक है। और ये डेली होगा 25 से लेकर 30 अक्टूबर के बीच में आप लोग को टोटली 40 मैचेस खिलवाए जाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं भाई वो लोग नहीं खिलवाएंगे, आपको खुद से खेलना होगा। चाहो तो 40 मैच जो है वो एक दिन में खत्म कर दो या फिर पांच दिन में खत्म कर दो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैं आप लोग को वीडियो के आगे बताऊंगा एक अच्छा सा ट्रिक जिससे भाई आप लोग ज्यादा से ज्यादा पॉइंट्स को गेन कर सकते हो और आप लोग को अकबकाना बिल्कुल भी नहीं है, आपको ध्यान से खेलना है क्योंकि आपकी एक गलती सब कुछ बर्बाद कर देगी। अब गाइस मैं आपको पॉइंट्स के बारे में बताता हूँ। पॉइंट्स को आप लोग अच्छे से समझो। अगर आप लोग इस गेम में एक किल करोगे तो भाई एक पॉइंट आप लोग को मिलेगा, ठीक है। जितना किल करोगे उतना पॉइंट मिलेगा, पर एलिमिनेशन पे एक पॉइंट मिलने वाला है। और अगर आप लोग इसके अंदर बूया ले लोगे तो आपको 12 पॉइंट्स मिलेंगे। आप लोग देख सकते हो फर्स्ट पोजीशन पे 12 पॉइंट्स मिलने वाला है। और अगर आप लोग सेकंड पोजीशन पे आओगे तो आप लोग को 9 पॉइंट्स मिलेगा। थर्ड पोजीशन पे भी आपको 9 पॉइंट ही मिलने वाला है। फोर्थ पोजीशन पे 7 पॉइंट मिलेगा। और अगर फिफ्थ पे आपका स्क्वाड आता है तो आपको 6 पॉइंट्स मिलेगा। सिक्स्थ पे आता है तो 5 पॉइंट्स मिलेगा। सात पे आता है तो 4 पॉइंट्स मिलेगा। आठ पे आता है तो 3 पॉइंट्स मिलेगा। नौ पे आता है तो 2 पॉइंट्स मिलेगा। और 10 पे आता है तो 1 पॉइंट मिलेगा। ग्यारह बारह पे आता है तो 0 पॉइंट मिलेगा, ठीक है। अब इसको आप लोग थोड़ा ध्यान से समझो क्योंकि सारे यूट्यूबर आप लोग को ये नहीं बताने वाले। एक मैच में पूरे 12 स्क्वाड खेलते हैं, ठीक है। 12 स्क्वाड, एक स्क्वाड में 4 प्लेयर होता है, 12 स्क्वाड खेलेगा तो बर चौका अड़तालीस, मतलब कि 48 प्लेयर एक मैच में खेलने वाले हैं। और उसी को यहाँ पर बताया गया अगर आपका स्क्वाड बारहवें पे आता है मतलब कि आप लोग तुरंत ही उतर के आपका स्क्वाड मर जाता है तो भाई आपको 0 पॉइंट्स मिलेगा। आप लोग इस तरीके से काउंट करना, एक स्क्वाड में 4 प्लेयर होता है तो भाई उसी हिसाब से आप लोग अपने स्क्वाड का पोजीशन काउंट करना और भाई उसी हिसाब से आप लोग को पॉइंट्स मिलने वाला है, ठीक है। अब इसके अंदर आप लोग को मैचेस कैसे खेलना है वो मैं आप लोग को बता देता हूँ। यहाँ पर जो मैच है ना वो पच्चीस अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगा सुबह के दस बजे से, ठीक है। और गाइज आप लोग को एक एफ एफ सी मोड देखने को मिलेगा जो कि बी आर मोड होने वाला है। जैसे कि अभी आप लोग बी आर रैंकेड का गेम खेलते हो, ठीक है। यहाँ पर गाइज मैं आप लोग को एक बार दिखा देता हूँ, ये हमारा बी आर रैंकेड का गेम है। तो इसी तरीके से आप लोग को एक एफ एफ सी मोड देखने को मिलेगा जो कि यार यहाँ पर आप लोग को एक मोड के तौर पर देखने को मिलने वाला है, जैसे कि ये कॉस्मिक रेसर का एक मोड है। इसी तरीके से आप लोग को एक एफ एफ सी मोड देखने को मिलेगा। और गाइज आप लोग को ऐसा सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप लोग इस दिवाली स्क्वाड कप के अंदर आओगे ना तो यहीं पर आप लोग को स्क्वाड सॉरी स्टार्ट करने का ऑप्शन दिया जाएगा, ठीक है। जैसे आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो स्टार्ट गेम का ऑप्शन देखने को मिल रहा है ना, यहीं पर आप लोग को स्टार्ट गेम का ऑप्शन आ जाएगा येलो कलर में। जैसे आप लोग स्टार्ट गेम के ऊपर क्लिक करोगे भाई आप लोग ग्रुप के अंदर चले जाओगे और जो भी आप लोग अपने टीम मेंबर्स में मेंबर को ऐड करोगे ना उसको इन्वाइट करने का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे आप लोग इन्वाइट करोगे स्क्वाड बना लेना है, उसके बाद आप लोग को मैच को स्टार्ट कर देना है, ठीक है। अभी यहाँ पर जीरो मैच दिखा रहा है क्योंकि अभी तक टूर्नामेंट स्टार्ट नहीं हुआ और जैसे टूर्नामेंट स्टार्ट होगा आप लोग गेम को स्टार्ट करोगे तो आपका एक मैच स्टार्ट हो जाएगा। जैसे जैसे आप लोग मैचेस खेलोगे वैसे वैसे यहाँ पर काउंटिंग दिखाएगा। अभी जीरो दिखा रहा है, जैसे जैसे आप लोग मैच खेलोगे एक मैच, दो मैच, पांच मैच, दस मैच, तो यहाँ पर शो होगा कि आपने कितने मैच खेले हैं और आपको अभी और कितना मैच खेलना है। टोटली आप लोग चालीस मैचेस खेल सकते हो। और एक बात मैं आप लोग को फिर से बता देता हूँ, आप लोग को अकबकाना बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि आपको यहाँ पर पूरे पांच दिनों का टाइम दिया जा रहा है। देखो चालीस गेम अगर आप लोग चाहो तो एक दिन में भी खेल सकते हो, लेकिन आपको जल्दी जल्दी में बिल्कुल भी नहीं खेलना है। एक दिन में क्यों ही खेलना भाई, आपको जब पांच दिनों का टाइम दिया जा रहा है तो एक दिन में बिल्कुल भी मत खेलो। माना कि अगर आप लोग अभी मैच स्टार्ट करते हो और आपका जो गेम है वो बिल्कुल ही बेकार जाता है, बुरा जाता है, तो आपको नॉर्मल बैटल रॉयल का गेम खेलना है, उसके अंदर आपको अपना गेम प्ले अच्छा करना है और उसके बाद दोबारा से आप लोग को इस स्क्वाड कप को खेलना है, ठीक है। मतलब गाइस आपको पूरे पांच दिनों का टाइम दिया जा रहा है तो पांच दिन में चालीस गेम आप लोग आराम से खेलो, कोई भी जल्दी नहीं है। ऑलमोस्ट आपको पूरे दिन का टाइम दिया जा रहा है। कुछ लोग क्या होता है ना कि भाई वो जल्दी में रहते हैं, काम वाम करते रहते हैं, फिर भी गेम खेलते रहते हैं। तो वैसे अगर आप लोग गेम खेलोगे तो हार जाओगे। तो आप लोग अपने टीम को भी ये बता देना कि भाई पूरी तरीके से जब तू फ्री है तभी आ। ऐसे अगर आप लोग काम वाम छोड़ के आओगे तो भाई आपका टीम भी हारेगा, आप भी हारोगे, ठीक है। तो आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। और जो भी आप लोग गेम्स खेलोगे ना, आप लोग को यहाँ पर नीचे में रिकॉर्ड्स देखने को मिलता है, इसके अंदर आप लोग को रिकॉर्ड देखने को मिलेगा, एलिमिनेशन आपने कितना किया है, मैचेस आप लोगों ने कितना खेला है, आपका रैंक कितना है, आपका टोटल स्कोर कितना है, सब कुछ यहाँ पर डिटेल्स के साथ बताएगा। फिलहाल यहाँ पर सब कुछ एम्प्टी है, ब्लैंक है, क्योंकि मैंने अभी तक गेम ही नहीं खेला, टूर्नामेंट स्टार्ट ही नहीं हुआ है। ये जस्ट मैं आप लोग को बता रहा हूँ, जब से आप लोग गेम खेलना स्टार्ट करोगे ना पूरे टीम का डिटेल्स यहाँ पर शो होने वाला है। और गाइज ऐसा नहीं है कि भाई उसका किल वो चुरा लिया, उसका किल वो चुरा लिया, तो भाई ऐसा नहीं होता है। आप लोग कितना भी किल करोगे भाई, आप चारों प्लेयर्स का किल जो है वो यहाँ पर एक साथ में काउंट होने वाला है। एक दूसरे से बिल्कुल भी मत लड़ना, क्योंकि मैंने ये देखा है कि भाई काफी सारे बंदे ना किल के चक्कर में लड़ने लगते हैं कि भाई मैं तुझे रिवाइव नहीं करूंगा, तू मेरा किल चुराया, ऐसा है वैसा है। तो भाई इसके अंदर वैसे मत लड़ना, क्योंकि सारे स्क्वाड का किल जो है एक बार में यहाँ पर काउंट होता है। किल्स के लिए बिल्कुल भी मत लड़ना, लेकिन हाँ ज्यादा से ज्यादा आपके स्क्वाड को किल करना होगा, जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा किल करो और बुया निकालो। बस यही सिंपल सा फंडा है इसके अंदर, ज्यादा से ज्यादा किल करो और बुया निकालो, उसके बाद आपकी जीत पक्की। मेरे तरफ से लड्डू ले लेना फ्री में। अभी गाइस देखो यहाँ पर लीडर बोर्ड के अंदर आने के बाद ये भी आप लोग को शो किया जाएगा कि भाई कौन सा पोजीशन, सॉरी कौन सा टीम कितने पोजीशन पे है, वो भी यहाँ पर शो किया जाएगा, जो कि 25 तारीख से स्टार्ट होने वाला है। अब हम लोग रिवॉर्ड्स की बात कर लेते हैं। जैसे आप लोग ऑल रिवॉर्ड के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो सारा रिवॉर्ड दिखाया गया। अगर आप लोग इसके अंदर ग्रैंड चैंपियन रहते हो, मतलब फर्स्ट पोजीशन पे आते हो, तो आपको गोल्ड मेडल तो मिलेगा ही, साथ साथ पूरे पचास हजार डायमंड्स मिलने वाले। और गाइस इस बार जो इमोट है ना, कोई भी टाइमिंग के लिए नहीं दिया जा, दिया जा रहा है, ये आप लोग को परमानेंट मिलने वाला है। ये देख के मुझे बहुत अच्छा लगा। साथ साथ आप लोग को ग्लूअल का स्किन भी मिलेगा और ये भी आप लोग को परमानेंट मिलने वाला है, तो काफी अच्छा हो जाएगा हमारे लिए। तो सबसे ज्यादा मैटर करता है पचास हजार डायमंड्स, भाई साहब इतने सारे डायमंड मिलने वाले हैं। अगर आप लोग सेकंड पोजीशन पे आओगे तो आप लोग को मिलेगा पूरा तीस हजार डायमंड, बाकी सेम रिवॉर्ड्स मिलेंगे। और अगर आप लोग तीसरे पोजीशन पे आते हो तो आप लोग को दस हजार डायमंड्स मिलेगा। तो भाई ये पूरा कोशिश करना है कम से कम आप लोग तीसरे पोजीशन पे आ जाओ। बाकी अगर आप लोग चार से लेके सौ के बीच में आते हो तो आप लोग को सिर्फ रिवॉर्ड मिलेगा, डायमंड नहीं मिलने वाला। और अगर आपका टीम दस परसेंट पे आता है तो भाई आप लोग को इमोट मिलेगा, पर ये टेम्पररी मिलने वाला है, परमानेंट नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ध्यान देना, आप लोग को चार से लेके सौ के बीच में आना है तभी आप लोग कुछ परमानेंट मिलेगा, वरना भाई आप लोग को टेम्पररी मिलने वाला है। तो आपको ये पूरा कोशिश करना है आपका जो स्क्वाड है वो बेस्ट खेले और आप लोग अपने स्क्वाड में बेस्ट से बेस्ट प्लेयर को ऐड करना है और उनके साथ गेम्स खेलना स्टार्ट करो। और गाइस अगर आप लोग अभी से गेम खेलोगे ना तो भाई आपका कॉम्बिनेशन बन जाएगा, ठीक है। आप लोगों को कैसे खेलना है आप लोग अभी से ही आइडिया हो जाएगा। जैसे अभी आप लोग बी आर रैंक खेलते हो ना, सेम वैसे ही आप लोग को एफ एफ सी मोड खेलना है, पर उसके अंदर थोड़ा टफ टफ प्लेयर आएंगे, मतलब हार्ड हार्ड प्लेयर आएंगे, तो आपको अच्छे से सर्वाइव करके खेलना है। और गाइज एक बात मैं आप लोग को और बता देता हूँ, इस बार गन एट्रीब्यूट्स इसके अंदर ऑफ रहेगा, तो जो भी बंदे फ्री के गन स्किन लेके उछल रहे हैं ना, मैं देख रहा हूँ बहुत सारे बंदे फ्री गन के स्किन को लेकर एकदम से फ्लैक्स कर रहे हैं, इधर से उधर घूम रहे हैं। भाई सारे बंदे पोकर एमपी फोर्टी चला रहे, ये चला रहे, वो चला रहे, तो भाई टूर्नामेंट के अंदर गन का स्किन नहीं काम करने वाला। और ये जो गन का स्किन आप लोग को दिया जा रहा है ना, ये सात दिनों के बाद आप लोगों से छीन लिया जाएगा, तो गन का स्किन का कोई मतलब ही नहीं है। और अगर आप लोग को टूर्नामेंट के अंदर विन करना है तो मैं तो आप लोगों को यही रिकमेंड करूंगा कि आप लोग सारे गन स्किन को अनइक्विप कर दो, क्योंकि यार उस टूर्नामेंट के अंदर कोई भी एट्रीब्यूट्स काम नहीं करने वाला है वेपन का। हाँ कैरेक्टर स्किल काम करेगा, लेकिन वेपन का स्किल बिल्कुल भी काम नहीं करने वाला। और गाइज एक और इंपॉर्टेंट बात, वो तो मैं बताना आपको भूल ही गया, अगर आप लोग यहाँ पर चालीस मैचेस खेलोगे ना तो आपके इंपॉर्टेंट बीस मैच यहाँ पर काउंट किए जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो number of matches to complete बीस, मतलब गाइज यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बीस मैच ही काउंट होने वाला है। अब कुछ लोगों को डाउट लग रहा होगा, लेकिन मैं आप लोग क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पर गाइज जो आप लोग चालीस गेम खेलोगे ना, उसमें से जो भी आपका बीस गेम अच्छा रहेगा ना, उसी को Free fire वाले काउंट करने वाले हैं। जैसे कि ऐसा जरूरी तो नहीं है कि भाई आप लोग चालीस गेम खेलो, चालीस में चालीस बुया कर लो, ऐसा तो होता नहीं है ना। आप लोग हो सकता है चालीस गेम में दस या फिर पंद्रह या फिर बीस बुया कंप्लीट कर पाओ। जो आप लोग बीस बुया कंप्लीट करोगे ना, उसी को Free fire वाले यहाँ पर काउंट करने वाले, जो आप हार गए ना उसको काउंट नहीं करेंगे, ठीक है। तो आपको कम से कम 20 गेम में बेस्ट देना है अपना। ऐसा मत सोचना कि 20 गेम में बेस्ट देना, आप लोग को ऐसा सोचना है कि चालीसों गेम में हमें बेस्ट देना है, तभी आप लोग अपने 20 गेम में बेस्ट दे पाओगे, ठीक है। तो आपको पूरे 40 गेम का मौका दिया जा रहा है, तो 40 गेम में कम से कम 20 गेम में अच्छा खेल लोगे ना, अच्छे किल्स करके बूया निकाल लोगे ना, तो भाई आपका जीतना पक्का। बाकी तो ऊपर वाले के हाथ में है। मैं भी 25 तारीख को खेलने की ट्राई करूंगा, देखते भाई मेरा स्क्वाड किधर जाकर गिरता है। मेरे को तो नहीं लगता कि भाई मैं यहाँ पर विन कर पाऊंगा, क्योंकि मैं उतना गेम खेलता नहीं और मेरा गेम प्ले उतना अच्छा भी नहीं है, क्योंकि मैं तो दिन भर अपडेट्स के चक्कर में लगा रहता हूँ कि भाई कौन सा अपडेट आपको कब देना है, कौन सा इवेंट कब आ रहा है, वो सब के चक्कर में ही लगा रहता हूँ। मेरा गेम प्ले उतना कुछ खास है नहीं, तो फिर भी मैं 25 तारीख को ट्राई करूंगा कि बेस्ट अपना दे सकूँ। और गाइस मैं अपने स्क्वाड को भी अच्छी तरीके से प्रिपेयर करूंगा। और इसका जो रिजल्ट है ना वो 1 नवंबर को आने वाला है, ठीक है। 25 से 31 अक्टूबर तक टूर्नामेंट होगा और 1 नवंबर को फाइनली ये बता दिया जाएगा कौन सा टीम विन किया है, किसको रिवॉर्ड मिला है, ठीक है। बाकी तो मैंने आप लोगों को सारा कुछ इस स्क्वाड कप के बारे में बता ही दिया, लेकिन अगर आपका अभी भी कुछ भी डाउट है तो कमेंट के अंदर बिंदास पूछ सकते हो। और हाँ, अगर आपने अभी तक मेरे व्हाट्सअप चैनल को फॉलो नहीं किया, ज्वाइन नहीं किया, तो लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिलेगा, जाओ जल्दी से ज्वाइन करो। वहां पर मैं आपको बहुत कुछ लेटेस्ट अपडेट देता हूं, मतलब अपकमिंग इवेंट्स के बारे में। अगर आपने अभी तक मेरे व्हाट्सअप चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में फटाफट से जाकर ज्वाइन करो। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.